तो जी स्वागत है Fundamental Analysis की एक और वीडियो में। आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूं dmart यानी avenue supermart के शेयर के बारे में। ऑलरेडी चैनल पर एक Fundamental Analysis का सीरीज स्टार्ट है, जहां पर काफ़ी सारे स्टॉक्स का Fundamental Analysis मैं कर चुका हूं। तो अगर आपने वो वीडियोस चेकआउट नहीं करे तो चेकआउट कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, वहां पर आप Fundamental Analysis के वीडियोस भी चेकआउट कर सकते हो। और दूसरी प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है जहां पर जो भी चैनल पर Study Material कंटेंट पोस्ट किया हुआ है, जहां पर आप STOCK MARKET के बारे में काफ़ी कुछ सीख और समझ सकते हो, इंट्राडे ट्रेडिंग के बारे में सीख और समझ सकते हो, तो वो भी आप चेकआउट जरूर कर सकते हैं। अब अगर बात करें हम dmart के Fundamental Analysis के बारे में, तो ऑलरेडी आपको पता होगा कंपनी के जो फाउंडर हैं radhakishandamani जी, STOCK MARKET में जाना माना नाम है। कंपनी जो बिलोंग करती है dmart, वो रिटेल सेक्टर से बिलोंग करती है। स्टॉक का प्राइस लगभग साढ़े तीन हज़ार से चार हज़ार रुपये की रेंज में देखने को मिलता है। मार्केट कैप की अगर हम बात करें तो ढाई लाख करोड़ से ज़्यादा का स्टॉक का मार्केट कैप देखने को मिलता है। कंपनी ऑलरेडी रिटेल सेक्टर में काफ़ी अपनी अच्छी पहचान बना चुकी है और बहुत सारे स्टोर्स ये आए दिन खोलते रहते हैं। कंपनी के अगर Share Holding Pattern की बात की जाए, बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव Share Holding Pattern देखने को मिलता है, जहां पर प्रमोटर्स के पास 75% का स्टेक नजर आता है। वहीं एफ I Is के पास भी 9.44% का स्टेक है। पब्लिक के पास भी 8.83% का स्टेक देखने को मिलता है और डी I Is के पास भी 6.74% का स्टेक यहाँ नजर आता है। अब अगर कंपनी की स्ट्रेंथ की बात की जाए तो यहाँ पर कंपनी के पास बहुत ही ज़बरदस्त रेवेन्यू ग्रोथ देखने को मिलती है, जो पिछले तीन सालों में साढ़े सोलह परसेंट से भी ज़्यादा देखी जाती है। अब यहाँ अगर हम डेप्ट की बात करें तो सिग्निफिकेंटली कंपनी यहाँ पर अपने डेप्ट को डिक्रीज करती हुई नजर आती है, लगभग three seven point seven three crore के आसपास पर ईयर के हिसाब से यहाँ पर डेप्ट डिक्रीज किया जा रहा है। साथ ही कंपनी यहाँ पिछले तीन सालों से अच्छा खासा हेल्दी आर ओ सी भी मेंटेन करती है, जो 20.29% का देखने को मिलता है। वहीं कंपनी का अच्छा खासा हेल्दी इंटरेस्ट कवरेज रेशियो भी देखने को मिलता है, जो 45.80 का नजर आता है। कैश कन्वर्जन साइकिल जो इस कंपनी की हम कह सकते हैं एक यूएसपी है, वो काफ़ी एफिशिएंट देखने को मिलता है। और कंपनी के कैश कन्वर्जन साइकिल की बात की जाए तो सिर्फ 21.17 डेज का देखने को मिलता है। ये बहुत ही ज़बरदस्त स्ट्रेंथ है जो इस कंपनी को बहुत मजबूत बनाती है। वहीं अगर कंपनी की Limitations की बात की जाए तो स्टॉक का जो पीई है वो इस वक्त काफ़ी हाई देखने को मिलता है, 166.86 का। जिस समय आप वीडियो देख रहे होंगे मे बी पी थोड़ा सा एडजस्ट हो चुका हो, क्योंकि मार्केट में काफ़ी वॉलेटिलिटी रहने के कारण स्टॉक प्राइस भी ऊपर नीचे हुआ है, जिस कारण से स्टॉक का जो पी है वो भी हमको काफ़ी करेक्ट होता हुआ या एडजस्ट होता हुआ देखने को मिलता है। अब अगर हम सेकंड लिमिटेशन की बात करें तो कंपनी यहाँ पर हाई ईवी या एबिटा पर ट्रेड करते हुए नजर आती है, जो लगभग 101 यानी 101.83 का देखने को मिलता है। स्टॉक की अगर मैं Price Chart की बात करूं तो स्टॉक जब से लिस्ट हुआ है तब से लेके अभी तक काफी धुआंधार परफॉर्मेंस इस स्टॉक ने दिखाई है। पिछले पांच सालों में स्टॉक ने 443% के रिटर्न बना के दिए हैं, जो एक अच्छी बात है। जो इन्वेस्टर्स हैं उनका पैसा ऑलमोस्ट यहाँ पांच गुना से ज्यादा होता हुआ देखने को मिला था। मार्केट की वॉलेटिलिटी में स्टॉक थोड़ा सा नीचे आया, अदरवाइज इसका 5900 रुपीज का हमको 52 वीक हाई भी देखने को मिलता था। तो जिन लोगों ने आईपीओ में लिया या फिर लिस्टिंग के टाइम पर खरीदा, उन लोगों को काफ़ी ज़बरदस्त प्रॉफिट यहाँ पर होता हुआ नजर आता है। और ये स्टॉक अगर आप 20 साल के लिए होल्ड कर लोगे, अगर आपके पास 100 क्वांटिटीज हैं तो इतना मैं श्योर हूँ कि ये स्टॉक आपको करोड़पति बनाने का भी दम रखता है, क्योंकि कंपनी बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त और हाई पोटेंशियल मल्टी ग्रोथ इसके अंदर देखने को मिलती है। अब अगर कंपनी के Fundamentals की बात की जाए तो मार्केट कैप लगभग 2.5 लाख करोड़ से ज़्यादा का है। करंट प्राइस लगभग हम कह सकते हैं कि साढ़े तीन हज़ार से चार हज़ार रुपये के आसपास है। 52 वीक हाई 5900 का, 52 वीक लो 2676 रुपीज़ का है। स्टॉक का पी 166.86 का जो थोड़ा सा ओवर नज़र आता है, बट अगर मार्केट थोड़ा सा भी करेक्ट करता है तो स्टॉक का पी हमको अपना एडजस्ट होता हुआ देखने को मिल जाएगा। बुक वैल्यू की अगर बात की जाए तो दो सौ सात रुपये इकहत्तर पैसे की बुक वैल्यू देखने के लिए मिलती है। और डिविडेंड यील्ड की अगर बात की जाए तो यहाँ पर 0% नज़र आता है। आरओसी की अगर हम बात करें तो लगभग साढ़े तेरह परसेंट का देखने को मिलता है। आरओई की अगर बात की जाए तो लगभग 10% का देखने को मिलता है। और बात की जाए फेस वैल्यू की तो दस रुपये नज़र आती है, यानी फ्यूचर में चल के अगर radhakishandamani जी चाहें तो इस स्टॉक को स्प्लिट कर सकते हैं, जहां पर वो एक शेयर के बदले 10 शेयर देते हुए नजर आएंगे। यानी कि जो भी शेयर होल्डर्स हैं उनकी यहाँ पर जो भी क्वांटिटीज हैं वो बढ़ती हुई देखने को मिल जाएंगी। अब अगर हम बात करें कंपनी के Annual Results Overview की, तो सबसे पहले हम प्रॉफिट ग्रोथ चेक करते हैं। प्रॉफिट ग्रोथ की अगर बात की जाए तो पिछले एक साल में साढ़े तेरह परसेंट नेगेटिव प्रॉफिट ग्रोथ देखने को मिलती है। वहीं तीन साल में पॉजिटिव फोर्टीन परसेंट से ज़्यादा की प्रॉफिट ग्रोथ है और फाइव ईयर की अगर हम बात करें तो लगभग थर्टी परसेंट के आसपास हमको प्रॉफिट ग्रोथ देखने को मिलती है। वहीं अगर हम सेल्स ग्रोथ की बात की जाए तो सेल्स ग्रोथ भी पिछले एक साल में लगभग साढ़े तीन परसेंट से कम नज़र आती है। वहीं अगर हम पिछले तीन सालों का डाटा चेक करते हैं तो साढ़े सोलह परसेंट के आसपास हमको यहाँ पर सेल्स ग्रोथ देखने को मिलती है, जो काफ़ी इंप्रेसिव है। और अगर पाँच साल का डाटा चेक करते हैं तो साढ़े बाईस परसेंट से ज़्यादा की सेल्स ग्रोथ नजर आती है, जो मैं बोलूँगा काफ़ी इंप्रेसिव है। अगर आरओई की बात करें तो आरओई पिछले एक साल में लगभग दस परसेंट, पिछले तीन साल में साढ़े चौदह परसेंट से ज़्यादा का और पाँच साल के अंदर लगभग सवा सोलह परसेंट का आरओई देखने को मिलता है। तो पिछले एक साल में आरओई थोड़ा सा नीचे आया है। अगर पंद्रह या पंद्रह से ज़्यादा का आरओई हो तो काफ़ी अच्छा वो माना जाता है। अब अगर आरओसीई की बात करें तो आरओसीई भी यहाँ पर एक साल में साढ़े तेरह परसेंट, तीन साल में लगभग बीस परसेंट से ज़्यादा का और अगर पाँच साल की बात की जाए तो लगभग साढ़े इक्कीस परसेंट के आसपास देखने को मिलता है। यानी कि आरओई और आरओसी दोनों लास्ट वन ईयर के अंदर काफ़ी फॉल करते हुए नजर आए हैं, बट उससे पहले काफ़ी अच्छे नजर आ रहे थे। अगर आरओई आरओसी दोनों अच्छे से बढ़ते हुए नजर आए, सेल्स ग्रोथ बढ़ती हुई नजर आए, प्रॉफिट ग्रोथ बढ़ती हुई नजर आए, तो ये स्टॉक काफ़ी ऊपर के लेवल्स पे हमको देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये वर्थ भी करता है। अगर मैं अपना Conclusion दूं ओवरऑल इस स्टॉक को लेकर, तो मेरे Conclusion के हिसाब से आप इस स्टॉक में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। एटलीस्ट पंद्रह से बीस साल का विजन लेके चलना और क्वांटिटीज मिनिमम सौ लेके चलना, सो that ये अकेला स्टॉक ही आपको करोड़पति बना सकता है। अब अगर आपको सौ स्टॉक नहीं खरीदने तो आप दस, बीस, तीस क्वांटिटी भी परचेज कर सकते हो, क्योंकि फ्यूचर में चल के स्प्लिट भी होगा तो ऑटोमेटिकली आपकी क्वांटिटीज बढ़ती हुई देखने को मिलेंगी। और मैं अगर पर्सनली अपनी बात करूं तो मैं खुद भी ये स्टॉक होल्ड करता हूं और काफ़ी बार मैं जब भी स्टॉक नीचे के लेवल पे जाता है तो मैं और क्वांटिटी एड ऑन कर लेता हूं। तो फिलहाल इस वीडियो को मैं यहीं एंड करता हूं। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करके अप्रिशिएट करना, वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों के साथ या अपने फैमिली मेंबर्स के साथ, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर देना, सो that जो मैं और वीडियोस पोस्ट करूंगा उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। एंड अगर आपको भी किसी स्टॉक का डेडिकेटेड Fundamental Analysis वीडियो चाहिए तो कमेंट करके उस स्टॉक का नाम मुझे बता सकते हैं।